मद्यप्रदेश में लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है बावजूद इसके राल्थानी भोपाल की जंता लॉकटाउन का पालन नहीं कर रही है सोशल डिस्टेंसिंग भूल कर लोग राशन की दुकानों पर भीड बढ़ा रहे हैं कोरोना संक्रमन को देखते हुए पी-म लॉकटाउन की अफ़दी 3 मई तक बढ़ाने की घोशना की है कोरोना संक्रमन का खत्रा कितना बड़ा है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि प्रसिदिल प्रदेश सहित पूरे देश में कोरोना संक्रमित मरीजों का आकड़ा बढ़ता जा रहा है इन दोर के बाद भोपाल में कोरोना संक्रमितों की संख्या सब से ज्यादा है लेकिन भोपाल वासियों को उस से क्या भोपाल में कोरोना के बढ़ते मरीजों के बीज गांधी नगर की सबकों पर भारी भीड देखी गई है राशन खरीदने लोग राशन की दुकान में भीड का हिस्सा बन रहे हैं आलम ये है कि शोशल इस्टेंसिंग का भी पालन नहीं किया जा रहा है अब सवाल ये है कि क्या हर वत प्रशाशन को लोगों की सुरक्षा के लिए तैनात रहना पड़ेगा क्या लोग अपनी और अपने परिवार की जान बचाने के लिए अनुशाशित नहीं रह सकते लोगों को ये समझना है कि लॉक्टाउन और शोशल इस्टेंसिंग का पालन कराने की जिमेदारी जितनी शाशन और प्रशाशन की है उससे कहीं ज्यादा जिमेदारी लोगों की खुद की है दखलनी उस प्रदेश की जन्ता से अपील करता है कि क्रप्या लॉक्टाउन का पालन करे, घर में रहे, सोशल डिस्टेंसिंग बनाय रखे और खुद को सुरक्षित रखे आप देख रहे हैं दखलनी उड़